दोस्तों, विक्रम बेताल की कहानियां बचपन में लगभग हर बच्चा सुन चुका होता है। रामानंद सागर के टीवी सीरियल विक्रम बेताल के बाद तो ये खासा पॉपुलर हो गया था, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसमें जिस विक्रम के बारे में बताया गया है वो विक्रम कौन से राजा थे और उन्होंने किस समय भारत के मालवा पर राज किया था? यदि आप नहीं जानते तो चलिए आज की वीडियो में इसी बारे में हम बात करते हैं। दोस्तों, विक्रम बेताल में बताए गए विक्रम राजा विक्रमादित्य थे, जिन्हें विक्रमसेन के नाम से भी जाना जाता था। इनका संबंध राजपूतों के एक कुल परमार वंश से था। वहीं उन्होंने अपने साम्राज्य में उज्जैन को अपनी राजधानी बनाया था। राजा विक्रमादित्य ने सत्तावन ईसा पूर्व से 19वीं ईस्वी पूर्व ईस्वी पूर्व तक भारत के मालवा पर राज किया था। उन्हें इतिहास का सबसे बड़ा और सबसे महान न्यायाधीश कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने हमेशा अपनी प्रजा को सही न्याय दिया। दोषी व्यक्ति उसके पास जाने से भी कांपते थे। राजा विक्रमादित्य ने कई ऐसे कार्य किए जिनके चलते आज भी उन्हें याद किया जाता है। दोस्तों, महाराजा विक्रमादित्य का पूरा वर्णन भविष्य पुराण और स्कंद पुराण में है। विक्रमादित्य के बारे में प्राचीन अरब साहित्य में भी वर्णन मिलता है। उस वक्त उनका शासन अरब तक फैला था। आपको जानकर आश्चर्य भी होगा कि नौ रत्नों की परंपरा उन्होंने ही शुरू की थी, जिसके बाद कई शासकों ने इसे अपनाया। विक्रम संवत भी उन्होंने ही शुरू किया, जो आज भी हिंदू कैलेंडर में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा व्यापार के लिए उन्होंने जो सड़कें बनाई थी वो विश्व की सबसे लंबी सड़क मानी गई थी। पिशाच की कहानी विक्रम बेताल में भी राजा विक्रमादित्य का जिक्र मिलता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा कि हम किस विक्रमादित्य के बारे में बात कर रहे हैं और उन्होंने कब भारत पर राज किया था। आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।